आज मैं आपको साग बनाने का बहुती असान तरीका बताती हूं जो के बहुती असान तरीका है इसके लिए मैंने लिया है साग तो उसको मैंने फिर काट है इस तरह बारीक काट लेने आपने तो बेशक बारीक से थोड़ा मोटा भी हो जाए कि इसमें कुछ नहीं होता तो इसको पहले आप काट ले उसके बाद अच्छी तरह वाश कर ले तकरीबन आपने इसको तीन चार बार वाश करना है उसके बाद मैंने इसको कुकर में डाला साग को फिर मैंने अद्रक और लेसन का पेस्ट डाला इसके बाद मैंने मसाले डाले इसमें नमाक मिरच दड़ा मिरच और प्याज और हल्दी भी डाली मैंने और गरम साला भी डाला अब मैं इन तमाम चीजाओं को मिक्स करोंगी तो मिक्स करने के बाद मैंने कुकर को बंद कर दिया कुकर के बहःर भी पक सकता है लेकिन मैं इसको ऐसे कुकर में पका रही हूं ताकि जल्दी बंच जाए तो मेरे कुछ उइवर्स ने बोला था कि साग बनाने का तरीका बता दें तो फिर मैंने कुकर खोला है तकरीबन 20 मिनट के बाद तो इसमें पानी खुश्को चुका था पानी इसमें हमने एड नहीं किया था क्योंकि साग पानी अपना छोड़ता है तो उसी में ये गल जाता है तो इसमें गल चुका है ये इसके बाद मैंने कुकर खोल के तो थोड़ देर मैंने इसको इसकी बुनाई की है इसके बाद मैंने इसको चौपर में डाला है तो इसको ग्रेंड करना है मैंने टुमाटर मैंने इसमें डाले थे बाद में कुकर खोलने के बाद तो इसमें मैंने टोमाटर और ओयल डाला था कुकर खोलने के बाद इसके बाद फिर मैंने बुनाई की थी उसके बाद फिर मैंने इसको चोपर में डाल के इसको धोड़ दिर चोप किया है अगर आप चोपर मैं नहीं करती तो इसी तरह भी कूट सकती है तो इसके बाद हमने इसको वापिस कुकर में डाला है यह देखिए बहुत ही अच्छा बना है तो आप इस तरीके से जरूर ट्राइ करना बहुत ही असान रेसिपी है और बहुत ही जायकेदार है इसके आप पराठे भी बना लें काके नाश्टे के टाइम तो इसको मैंने फिर बुनाई की है दो से तीन मिनट तक बुनना है इसको तो आप इसमें ऑइल एड़ कर सकते है या फिर देसी गी भी एड़ कर सकते है दोनों में से कोई एक चीज़ आपने इसमें एड़ करनी है तो यह देखे मैंने बुनाई किया इसकी दुबारा से अब इसको मैं आपको दिखा रही हूं देखें बहुत ही मज़ेदार और स्पाइसी बना है तो बहुत ही असान रेसीपी है तो विवर्स मेरे चैनल का विजिट कीजिएगा और मेरे रेसीपी जरूर ट्राइ कीजिए बहुत ही सिंपल तरीके से मेरे रेसीपी है सारी और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल का विजिट कीजिएगा दूाओं में याद रखिएगा अल्लाहाफेज